Hello everyone, welcome to competition exam, जिके, दोस्तों, आज है 16 फरवरी, और 16 फरवरी से current affair के जितने भी important question बन सकते हैं, सारे हम इस वीडियो में cover करेंगे, और सबी question से related extra effect भी जानेंगे, ये सारे question important है, इसलिए वीडियो अन्त तक देखेगा, दो चलिए start करते हैं, हमारा पहला question, मारा पहला question है, हाल ही में कौन शादेश मिलन 2020 नामक नोसिना भ्यास का आयोजन करने जा रहा है, तो दोस्तों हाल ही में करने जा रहा है, वो है भारत, option B है, वो इसके right answer होगा, यानि भारत है, वो मिलन 2020 नोसिना भ्यास का आयोजन करने जा रहा है, इसके अक्सा effect देखते हैं यहाल ही में भारती नोसेना विशाका पटनम में मिलन 2020 नोसेना भ्यास का आयोजन सुरू करने जा रही है मिलन का मुख्य उद्ध से क्या है वह दोस्तो बहु पक्षिय नोसेनिक अभ्यास है इसमें विभिन देश की नोसेना हिसा लेंगी जिसमें दुनिया भर की यूद पोत तथा वरिष्ट गणमाने वेक्ति के भी सामिल होने की बात कही जा रही है इसके लिए 41 देशों को आमंतित किया गया है कितने देशों को दोस्तो एक तारिस देशों को इस एक्सटा एफेक्ट है इनमें भी क्यूशन बन सकते हैं दोस्तो याद रखना नेक्स्ट क्यूशन है हाल ही में किस राज्य में पहले बार गलोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन क्या जा रहा है यानि Global Investor Summit का आयोजन क्या जा रहा है किस राज़े में क्या जा रहा है दोस्तों वह क्या जा रहा है जम्मू कस्मेर में Option B है उसका Right Answer होगा ठीक है दोस्तों इसका एक्साइफेक्ट देखते हैं वो है जम्मू कस्मेर में पहली बार Global Investor Summit का आयोजन क्या जा रहा है है भारत सरकार इसके लिए भी पहल कर रही है भारत सरकार ने बजट 2021 में भी जम्मो कस्मेर के विकास के लिए 30,757 कुर्ड रुपे आवंटित किये हैं ठीके दोस्तो याद रखना अक्स्टा एफिक्ट वी जो बहुत ही मैथोपुं है ठीके दोस्तो नेक्स्ट है हाल ही में IISS की रिपोस्ट के अनुशार 2015 में वेश्वी करक्षाव ए में कितने परतिशत की वर्दी हुई है IISS की रिपोट के अनुशार बताईए दोस्तों कितनी हुई है तो दोस्तों वह हुई है 4 परतिशत है यानि option A है वो इसका right answer होगा यानि IISS की report के अनुशार 2019 में वेश्विक रक्षावे में 4 परतिशत की वर्दी हुई है इसके एक्सा effect दखते हैं दोस्तों वह है है हाल ही में IISS यानि International Institute of Strategic Studies वेश्विक रक्षावे में अपनी report जारी की गई है जिसके अनुशार वर्ष 2019 में वेश्विक रक्षावे में 4 परतिशत की वर्दी हुई है IISS की full form है दोस्तों वह है International Institute of Strategic Studies ठीकी दोस्तों याद रखना IISS की full form भी Next question है वो है हाल ही में कहां पर पहली Intercity Electric Bus सेवा शुरू की गई है तो दोस्तों वह कहां पर की गई है तो वह की गई है Mumbai से पूने Option C है वो इसका right answer होगा Mumbai से पूने के लिए पहली Intercity Electric Bus सेवा शुरू की गई है इसके अक्सा effect देखते हैं हाल ही में मुंबई से पूने पहली Intercity Electric Bus सेवा शुरू की गई है इस Bus सेवा को केंदरिय प्रिवहन मंत्री नितिन गड़करी द्वारा लॉंच किया गया है ये बस परतेक दो दिन मुंबई से पूने और पूने से मुंबई जाएगी याद रखना दोस्तो ठीक है नेक्स्ट क्यूशन है हाल ही में पुल्वामा हमले में शहीद CRPF जवानों की समर्ती में इश्मारक का उद्गहटन कब किया गया बताए दोस्तों इसका राइट क्या होगा वह होगा 14 फरवरी 2020 को याद पर सभी 40 वीर सेनिकों की फोटोज रखी गई है जिसमें सभी सेनिकों के नाम भी लिखे हुए है कहां पर क्या गया था दोस्तों वह क्या गया था लेथ फोरा केम्प में इश्मारक का उद्गहटन किया गया था नेक्स्ट क्यूशन है हाल ही में भारत ने किस देश में मयोनिक सुरक्षा शमेलन में हिस्चा लिया है किस देश ने लिया दोस्तों दोस्तों बहे लिया है जरमनी ने यानि option B है उसका right answer होगा जरमनी ने हाल ही में मयोनिक सुरक्षा शमेलन में हिस्चा लिया है 14 फृवरी 2020 में भारती ने जरम्नी में आयोजित मयोनिक सुरक्षा समेलन में हिंचा लिया है यह आयोजन 14 फृवरी 2020 से 16 फृवरी 2020 तक आयोजित होगा इस शमेलन में भारत का पर्थिनित्रित वैं केंद्रिय विदेश मंतरी एस जेशंकर कर रही है कौन कर रहे हैं भारत का परदिन दिद्र वह कर रहे हैं केंद्रिय विदेश मंतरी एस जैशंकर कर रही है Next question है हाल ही में भारत सरकार ने किस राज्य में दो एम्स और नो मेडिकल कॉलेज बनाने की गोशना की है कहां पर की गई है तो वह की गई है जमू कस्मीर में Option D है वो इसका राइट नसर होगा यानि कि जम हाल ही में भारत सरकार ने जमू कस्मीर में दो एम्स और नो मेडिकल कॉलेज बनाने की गोशना की है ठीक है दोस्तों Next question है हाल ही में किसे Air India का Chairman वे Managing Director के रूप में निक्त किया है Air India का Chairman वे Managing Director के रूप में किसे निक्त किया गया है दोस्तों वे किया है राजिव बनसल को यानि Option D है वो इसका राइट होगा डिटल में देखते हैं हाल ही में राजिव बनसल को Air India का Chairman वे Managing Director के रूप में निक्त किया है एसा दूसरी बार हुआ है जब उन्हें Air India में Chairman में Managing Director के रूप में निक्त किया है राजिव बनसल 1988 वेच के नागाल इंट केडर के IAS Officer है ठीक है दोस्तों Next है हाल ही में परवासी भारतिय किंदर का नाम बदल कर किस नेता के नाम पर रखा गया है बदाइए तो दोस्तों बहर रखा गया है सुष्मा शवराज यानि Option B है और राइट आंसूर होगा इसका सुष्मा शवराज की नाम पर भारतिय किंदर का नाम बदल कर रखा गया है हाल ही में भारत सरकार ने परवासी भारतिय केंदर का नाम बदल कर सुस्मा शवराज भवन वविदेश सिवासंस्तान का नाम ने लिया है ये फैसला केंदर सरकार ने उनके जनम दिन के मौके पर लिया गया उनका जनम 14 फरवरी 1952 को पंजाब के अमबाला में हुआ था ठीक है दोस्तों नेक्स्ट क्यूशन है हाल ही में किस राज़े में रेडिंग मिशन 2020 को सुरू किया है हाल ही में हाल ही में हर्याना सरकार ने अपने राज्जे में रेडिंग मिशन 2020 को शुरू किया जिसका मुख्योदे से युवाज चात्रों के बीच पढ़ने की आदत को बढ़ावा देना है ठीके दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो प्रसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करें और अब अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी ही करंट अफेर के डैली वीडियो लेके आता रहूंगा ठीके दोस्तों धन्यवाद